तो हम लोग लाइव हो चुके हैं। प्रयास करने से कभी ना चूकें, प्रयास करने से कभी ना चूकें। क्यों? क्योंकि हिम्मत नहीं तो प्रतिष्ठा नहीं, और विरोधी नहीं तो प्रगति नहीं। और जो पानी में भीगते हैं वो सिर्फ लिबास बदलते हैं, और जो पसीने में भीगते हैं ना जनाब, वो इतिहास बदलते हैं। तो आ जाइए, हम लोग भी इतिहास बदलने की कोशिश में आज बारहवां दिन है। आप सभी को पता है कि ये बीस दिन का कंप्लीट रिवीजन है। देखना मगर प्यार से, और सिर्फ और सिर्फ क्लास देखना, मेरे को नहीं। हाँ चलो ठीक है, ट्वेंटी दिन में कंप्लीट maths का रिवीजन हो रहा है। आप लोगों की शक्ल मैं देखूंगा, नाम बोलूंगा, थोड़ा सब्र रखें। हमारी कोशिश है ट्वेंटी दिन के पहले ही पूरा सिलेबस खत्म हो जाए। बढ़िया है, चलें आगे। आ गए सभी? क्लास खत्म हो, स्टार्ट होने में दो चार मिनट लगता है बच्चों के जुड़ने में, तो ये उम्मीद ना करें कि जैसे शुरू हो ऐसे हम धक्कम धक्का करना शुरू कर दें। और थोड़ा सब्र रखो, दो मिनट सभी को आ जाने दो, तसल्ली रखो। तब तक हाल चाल बता दो, और आपकी हाल क्या है, उसकी हाल क्या है, वो कैसे, आप कैसे हो, ये सब बता दो तब तक। चलो Ashutosh ji good morning, Nupur Nigam, Siddharth, Tanya, Mohit, Sonam Dubey, Ramgopal, Akbari Khatoon, miss Chinni. भाई चिन्नी के आगे मैं नाम ही नहीं बोल सकता अब तो। चाइनी अमेरिकी सब आ चुके हैं। चलो शुरू करा जाए। आ, सब्र और तसल्ली रखें, रिवीजन हो रहा है ना रोज रोज वही। चलो भैया पहला सवाल ले लो फिर, लगे हाथ। ए भैया ये तो इधर दिखते ना ना हो, ये तो बहरे निकल जाता है। अब दिखान बताइए, सबसे पहला सवाल बताइए, जीरो पॉइंट तीन पाँच नौ में नौ का प्लेस वैल्यू बताइए। इसमें नाइन का प्लेस वैल्यू क्या हो सकता है? May be possible zero point nine. मैं भी बोला हूँ, बेबी नहीं बोला हूँ।
फटाक दे बताओ हो चचा। देखो फर्स्ट नंबर सवाल है, अगर इसमें ए सही है ना तो आप लिखोगे वन ए, सी में वन सी, ये तरीका है। जल्दी करें, जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। मैं हट गया हूं देखो। रामगोपाल, नुपुर, बिमलेश, निगम, आशुतोष, शिवम। देखो बेटा इनका सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे मिलेगा, ठीक है, याद रखना। तो सभी लोग ध्यान से सुने, कान खोल के सुने, ईमानदारी से सुने, दिल लगा के सुने कि इसका सारा सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे क्लास के एक घंटे के अंदर भेजा जाएगा। अगर नहीं ज्वाइन किया तो यूजर नेम PVR Study है, सर्च करके Facebook, Instagram, Twitter, जो जो तुम जानते हो हर जगह इसे ज्वाइन, सब्सक्राइब, जो जो फीचर है जहां वहां कर लेना, फॉलो कर लेना जहां फॉलो वाला है। चले फिर दोबारा शिकायत ना करना कि मुझे आंसर नहीं मिला, क्योंकि मेरी बात नहीं सुनोगे तो हम आपकी काय सुनेंगे, हम इतने खुदगर्ज हम भी नहीं हैं। चलो आगे बढ़ी हो। ये बताओ कि रोमन संख्या, रोमन संख्या अगर बात करें एक्स, तो उसका मान क्या होता है संख्या पद्धति में? बताओ बताओ भैया। ए चाचा, जैसे इसका मान पांच होता है जानते हो, वैसे यक्स का मान क्या होता है? अरे क्या हुड्डी थोड़ा और बढ़ा दो, क्या होता है? पढ़ाई पे ध्यान दो, कमेंट नहीं पढ़ूंगा, जिनको पढ़ना है रुको वरना भाग जाओ यहाँ से, फटाफट भागो। नहीं नहीं नहीं, यहाँ कमेंट में ये सब नहीं होने वाला है, मैं कमेंट पढ़ूंगा ही नहीं। चलो इसका मान होगा दस। बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड, कितने अच्छे हो आप लोग। ठीक है आइए अब हम कुछ अच्छे अच्छे सवाल लेते हैं जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं और अक्सर पूछे जाते हैं और पूछे जाएंगे। ए भैया, भैया देखा इधर है, यक्स से नौ घटाने पर बताओ क्या मिलेगा हो? इतना तो जनबे करते हो, इतने बकलोल तो नहीं हो ना। समबाहु समकोण त्रिभुज में दो कोणों का योग होता है, समबाहु समकोण त्रिभुज में दो कोणों का होता है, क्या होता है बताओ? समबाहु समकोण त्रिभुज में दो कोणों का योग क्या होता है? पहला नब्बे, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ। देखिए सवाल और जवाब दीजिए फटाफट। ऋषिकेश बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो, तुम दूसरे के चक्कर में ज्यादा मत लगो। चलो सेकंड में अगर ए सही है तो आप टू ए लिखोगे, बी सही है तो टू बी, सी सही है तो टू सी। ये तरीका है कमेंट करने का, ठीक है। थर्ड में अगर ए सही है तो आप तीन ए लिखोगे, बी सही है तो तीन बी, सी सही है तो तीन सी। ये कमेंट का तरीका है, ओके। सबसे पहला जवाब किसी का अगर आया है तीसरे में सही तरीके से तो वो कोई नहीं है, क्योंकि कोई तरीका सही नहीं यूज किया है। नुपुर निगम दूसरे में सही तरीके से बताई है और एक प्रजापति जी हैं, ये भी सही बता रहे हैं। अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़े। चलो चलो भैया आगे बढ़े। ये बताइए तीन असमान भुजाओं वाले त्रिभुज को क्या कहते हैं? तीन असमान भुजाओं वाले त्रिभुज को क्या कहते हैं? एक एक नंबर में सब पूछा जाता है, हवा में नहीं चल रहा है, पेपर में एक एक नंबर में सब पूछा गया है। अर्धवृत्त में बना कोण होता है, बताओ। दिख रहा है? फोर में बताइए, फोर ए, फोर बी या फोर सी? फोर का सही जवाब कोई दिया है एनीवन? निपुर निगम, तरीका गलत है थोड़ा सा। रुखसार अंसारी, निधि यादव, महेश श्रीवास्तव।
जिनको भी मैथ सीखना है सबके लिए है ये, कोई भी हो, कहीं से भी हो, किसी भी दुनिया से हो तुम, अगर ganit सीखना है तो सबके लिए है ये। DELED में, ssc में या हाई स्कूल इंटर में किसी में ये नियम अलग नहीं होता है, ये कॉन्सेप्ट है। अर्धवृत्त में बना कोण हमेशा समकोण होता है, चाहे तुम ssc की पढ़ाई कर रहे हो, यूपीएससी की कर रहे हो, DELED की कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, हर जगह इसका मान नब्बे ही होगा, कहीं अलग नहीं होगा। ठीक है, वेरी गुड। ठीक है, आयत का प्रत्येक कोण होता है, बताओ आयत का प्रत्येक कोण होता है, क्या होता है भैया? ऐसे बनता है ना, इसका एवरी एंगल नब्बे होता है, समकोण होता है, प्रत्येक कोण समकोण होता है। ठीक है, यानी समकोण मतलब नब्बे होता है। आंसर लेकिन तरीके से बताओगे, फाइव है तो फाइव ए ऐसे कमेंट करोगे, तरीका सही लगाओगे तभी मैं नाम बोलने वाला हूँ, अन्यथा मैं नहीं पढ़ने वाला हूँ। स्क्रीन दिख रही पूरा। अब मैं एक काम करता हूँ, मैं इधर इतना छोड़ के लिखता हूँ जिससे मैं यहाँ खड़ा हो सकूँ ना, नहीं तो छुप जाता है ना। हम्म, अब उधर लिखूंगा ज़्यादा। इधर कहाँ तक जाएगा ये? यहाँ तक आएगा ना? है इतना नज़दीक का का है का? यहाँ तक आएगा, यहाँ तक आएगा ना? हम फालतू में डरते हैं, उतना दूर जाएगा। ठीक है चलो। वर्ग की प्रत्येक भुजा क्या होती है? वर्ग की प्रत्येक भुजा होती है, बताइए क्या? जवाब दीजिए। इनका सारा सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे मिलेगा। ठीक है, सारा सही जवाब PVR Study के Telegram channel पर क्लास के एक घंटे के अंदर मिलेगा, याद रखें। चलो भैया क्वेश्चन नंबर छः हो चुका है, सात दिखेगा ना आप? हम्म, आ, पांच का अपवर्त है, बतावा हो भैया यार, लिख लिया। दस, बीस, एक सौ पाँच, नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं, ऑल। अपवर्त्य को इंग्लिश में मल्टीपल कहते हैं चचा, क्या कहते हैं? मल्टीपल। क्वेश्चन नंबर अगला ले ला भैया, ले ला, इतना देर से सब्र करे यार, ले अगला नंबर। इनको और इधर चलना चाहिए ना, तो काहे हमें खोपड़ी पे अति करे यार, उधर चला, इतनी जगह है तो काहे। बताइए, आ, संख्या वन अपान थ्री का इक्वलियंट फ्रैक्शन समतुल्य भिन्न है। बतावा हो भैया लोग, इनका सबका सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे क्लास के एक घंटे के अंदर मिलेगा। ट्राई कर लीजिए अपने आप को, यहाँ पेपर देने जा रहे हो, अपनी औकात जान लो क्या है, है ना। अक्सर हम अपने आप को बड़ा रईस समझते हैं, छोटे होते हैं, लगता है कि हम ही सबसे बड़े शाहजादे हैं, है ना। बड़े होते हैं तो औकात पता चलती है कि हाँ ये तो फिर हमसे बड़े भी लोग हैं। Nupur Nigam, Pooja Yadav, Rukhsar Ansari, Sonam, Tanya, very good. ठीक है, इसको मैं बता देता हूं, मुझे नहीं रहा जा रहा है। तो भैया सुनो, समतुल्य भिन्न के लिए, इक्वालियंट फ्रैक्शन के लिए किसी एक समान नंबर से ऊपर नीचे गुणा कर दो, बस किसी भी एक समान नंबर से समतुल्य भिन्न बन जाती है। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन ए होगा, बस गुणा या भाग भी कर सकते हो आप, लेकिन एक ही समान नंबर से नीचे ऊपर दोनों में करना। ठीक है, जैसे थोड़ा सा समझ लीजिए, मेरे मन में आ रहा बताने को, तो मान लीजिए चार बटा नौ की समतुल्य भिन्न, या इनको हटाओ, चार बटा बारह की समतुल्य भिन्न अगर निकालना है तो हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं, चार और इसको हम भाग दे दें, मान लो कि आप दो से, ठीक, आप समझना, ये बारह को लिख दिया, इसको भी क्या करेंगे, दो से भाग दे दो तो दो छह आ जाएगा, ये दो दुना, यानी दो बटा छह भी क्या है, इसकी समतुल्य भिन्न है। समझा कि नहीं? यानी सेम नंबर से ऊपर नीचे चाहे तो मल्टीपल कर दो, चाहे तो डिवीजन कर दो। जैसे ये भी क्या इसकी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है, यानी चार बटा बारह की इक्विवेलेंट फ्रैक्शन दो बटा छह भी है और चार बटा बारह की ही इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ये भी है। आया भैया सभी की आवा ना, चला फिर देखो। आ, एक त्रिभुज में हो सकते हैं। चल भैया चल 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 चल, कितना होएगा सात, ये लिखो, एक त्रिभुज में आ, हो सकते हैं दो, क्या क्या हो सकते हैं, दो समकोण, दो अधिक कोण। बताओ, एक त्रिभुज में दो समकोण हो सकते हैं, अधिक कोण हो सकते हैं, न्यून कोण हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं दो। जैसे देखा ये भैया का है समकोण त्रिभुज आए, जे मैं एक कोण नब्बे खोए, ये ऐसे आए देसी टाइप के। बताओ आठ में जो सही जवाब बताएगा हम जान लेंगे कि आपके खोपड़ी में कुछ है। चलो आ, सबसे पहला जवाब राम गोपाल का है, तान्या का सेकंड पर है और बाकी लोगों का है पीछे। कुछ लोग अब सो रहे हैं, जग जाओ जग जाओ, जिंदगी भाग रही है। देखो पकड़ो इसे। एक समकोण, देखिए सबसे बड़ी बात तो ये है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है, चाहे वो त्रिभुज किसी भी प्रकार का हो, ठीक है। अगर इंसान है और वो जिंदा है तो सांस तो लेगा ही, चाहे वो किसी भी जाति बिरादरी धर्म कहीं का भी हो, किसी भी देश का हो, है ना। तो 180 होता है त्रिभुज कोई प्रकार का हो। अगर दो समकोण हो जाएगा तो दुई समकोण का मान कितना हो जाएगा, 180।
तो भैया अगर दुइये समकोण का मान 180 हो जाएगा तो लल्लू फिर तीसर के कहाँ जाएंगे? बराबरी का मात होनी चाहिए ना, समझ रहे हो कि नहीं? किसी भी त्रिभुज में तीन कोण होते हैं, अगर दुइये का मान 180 हो गया तिफर का शून्य थोड़ी हो सकता है। इसका मतलब पहला ऑप्शन बिल्कुल गलत है। अधिक कोण की तो बात ही ना करो, क्या ही ना करो, क्योंकि अधिक कोण जो मैक्सिमम होता है वो 91 से स्टार्ट होता है, सॉरी मिनिमम 91 से। अगर दुई अधिक कोण हो गया तो एक सौ बयासी अंश हो जाएगा। ये त्रिभुज के कंसेप्ट का इतिहास है, बदल देगा फिर। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 होता है, ये तो दुइये का मान एक सौ बयासी हो जाएगा, तो ये तो कतई किसी भी शर्त पे पॉसिबल नहीं है। तो क्या हुए हो भैया? बृहत कोण, बृहत कोण तो इनके बाप दादा से भी आगे हैं, उसका कोई मतलब ही नहीं है। ये 181 से स्टार्ट होता है, ये तो एक के कोण का मान इससे अधिक हो जाएगा, इसके कंसेप्ट के ऊपर चला जाएगा ना। बृहत कोण अर्थात रिफ्लेक्स एंगल का जो मिनिमम एंगल होता है 181 से स्टार्ट होता है, और त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 होता है, तो ये बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब यही लल्लू बच रहे हैं, एक बस हो गया काम खत्म। चले आगे, किसी को कोई तकलीफ इसमें नहीं ना भैया लोग? 9 नंबर में आ जाओ। और क्या है? अच्छा तो है ये का बताओ फिर 0.3 एक के ऊपर ऐसे है बार, बताइए। ठीक है, वेरी गुड, 9 नंबर जवाब दीजिए। चलो इनका सबका सही जवाब Telegram channel पे मिलेगा PVR Study के। ओके डन। प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, अभ्यास से प्रश्न बहुत जरूरी है। तो एक पेज में एक क्वेश्चन जरूरी है का?
ए भैया चलो ना यार, तुम इधर है आ जाओ राजा, तुम इधर है चले जाओ, जिससे इसी में सकते हम समधियान कर लो सब लोग। चलो क्वेश्चन नंबर दसवां देख लिया सब भाई, बताइए। आ, पेपर में पूछा गया है पाँच x plus seven x minus तीन एक्स का मान बताओ। मान बताइए क्या क्या पॉसिबल है। पहला ऑप्शन है नाइन, नाइन एक्स, पाँच एक्स प्लस नाइन। बताइए जल्दी करिए दस में। चलिए कमेंट आ रहा विनीत शर्मा जी, कमेंट आ रहा है लेकिन पढ़ाई ध्यान दो। मम्मी का मगरमच्छ प्रियांशी, मम्मी का मगरमच्छ प्रियांशी नहीं है, मम्मी का मगरमच्छ अलग कमेंट है, प्रियांशी अलग है। प्रिया, पूजा, मोहिनी, नुपुर, निधि, सबका कमेंट आ रहा है। उधर नाम ना बोलो तो कहते हैं लाइव नहीं चल रहा है, ये तो ऐसा चल रहा है, ये तो इंसान नहीं है रोबोट दिख रहा है सामने। सत्ताईस की पूर्ववर्ती संख्या बताइए। सत्ता सत्ताईस की पूर्ववर्ती संख्या। अच्छा ज़्यादा नीचे करने पर नहीं चलता है, आज तक मैं इसको समझ नहीं पाया। बतावा हो। सत्ताईस की पूर्ववर्ती, बहुत अच्छा, very good very good very good. सबसे पहला आंसर आ चुका है किसी का, तो उनका नाम पता नहीं क्या है, मैं नहीं बोलने वाला हूँ, जाने दो। Zero point zero four and zero point five का मान बताइए। Zero point two zero, none of these, इनमें से कोई नहीं।
बतावा हो बारह नंबर में। हाँ सब वही बतावा। इनका सबका सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे मिलेगा। बताइए जनाब। रामगोपाल, एल के प्रजापति, महेश जी बिल्कुल बहुत अच्छा, आप लोग जाग रहे हो, बस यही अच्छी बात है। बताइए जनाब। रेगुलर क्लास नहीं देखा है तो चैनल पे पचास से अधिक क्लास पड़ी है, जाके देख लीजिए। और अगर आप ईमानदारी से पच्चीस में पच्चीस नंबर लाना चाहते हैं तो वो टाइम बीत चुका है, क्योंकि जो PVR Study के कैंडिडेट हैं अब तक एप्लीकेशन में इनरोल हुए हैं वो पा चुके हैं नंबर पूरा पूरा। अगर आप सेकेंड या थर्ड सेमेस्टर की तैयारी करना चाहते हैं तो आज ही गूगल प्ले स्टोर से PVR Study ऐप Download कर लीजिएगा, जिससे आपको पूरे पूर्णांक मिल सके अगले सेमेस्टर में। इसमें तो मान लो छूट गया, जाने दो। एक दो पाँच से बनने वाली सबसे बड़ी से बड़ी संख्या बताओ। बताओ भैया।
और भी बन सकता है क्या? हाँ बन सकता है यार, ज्यादा छोड़ा। अच्छा तो ये बात है। मुझे ये बताओ कि इन तीनों संख्याओं से मिलकर कुल कितनी संख्याएं बन सकती हैं? एक और सवाल ले लो, दूसरा ले लो। जा रहे हो तो जाओ। चलो देखो, बनने वाली सभी संख्याएं लिखिए, सभी संख्याएं लिखिए। दिख रहा है? बताइए। चल भैया, कितनी संख्या इससे बन सकती हैं? कोई लिख पाएगा कितनी? देखो बिल्कुल बेसिक से, इसमें कोई ट्रिक व्रिक नहीं बताएंगे हम आपको। पहली बात तो ये संख्या है, सबसे पहले तो इसमें एक नंबर आगे रखना सीखो। तो पहली संख्या तो ये बनेगी 726, हमने 7 को आगे कर दिया, ठीक है। अब 7 को ही आगे करके हम 6 को बीच में ला सकते हैं। तीसर की संख्या अगर 7 को आगे करें तो और क्या हो सकता है? कुछ नहीं हो सकता है। चलो भैया 2 को आगे कर लो, यानी एक एक नंबर के साथ दो दो बार ये आगे आ सकते हैं। तो भैया आगे पीछे भी हो सकते हैं क्या? ये कितने बनेगी टोटल? ही छह बनेगी ना। अब इनको भी आगे कर लो भैया, ये सब ही हो गए तो की इच्छा पूरी हो जाए। कुल छह संख्या बनेगी ना। कितनी बनेगी टोटल? छह संख्या बनेगी। परीक्षा में पूछा गया था 2021 में। रोमन संख्या यल का मान बताओ, संख्या में क्या होगा संख्या पद्धति वाले में? रोमन संख्या यल का मान बताओ।
पंकज ने एक परीक्षा में, पंकज ने एक परीक्षा में पैंसठ परसेंट अंक हासिल किए। देखा भैया पंकज की बात देखा, क्वेश्चन में कौन है यार? पचहत्तर परसेंट अंक हासिल किए। यदि पूर्णांक पाँच सौ रहा हो तो बताओ पंकज ने प्राप्तांक कितना लाया? बताइए, जवाब दीजिए। प्राप्तांक कितने होंगे? अबे ढंग से लिख लो यार। ठीक है, रोमन संख्या यल का मान पचास होगा, सही है, सही आंसर है। कोई कैंडिडेट 75 परसेंट मार्क्स हासिल करता है, यदि मैक्सिमम मार्क्स 500 है then find the obtained marks. देखो मुझे अंग्रेजी आने लगी ना थोड़ा मोड़ा, हाँ ठीक है। तो पूर्णांक प्राप्तांक एंड परसेंटेज, मतलब सिंपल सा बात है कि 500 का तुम्हें 75 परसेंट निकालना है, तो पचहत्तर बटा सौ कर लो, दो जीरो दो जीरो निपट गया, टपक गया, एंड एंड का पाँच से पचहत्तर गुणा कर लो, पचम पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस, दो सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर नंबर पाए हैं। और का सभी साथी लोग इस सेशन को लाइक करो पहले फटाक के, तभी आगे बोलूँगा मैं। आप लोग लाइक नहीं करते हो, मतलब मैं ऐसे भल चिल्लाता रहता हूँ, चिल्लाता रहता हूँ, क्या मतलब है यार। चलो पहले हर कोई लाइक करेगा तभी बोलूँगा मैं, एक लफ्ज नहीं बोलूँगा, स्टैचू बन जाऊँगा मैं ऐसे। तो क्या चाहते हो हम ऐसे बने रहे? चलो पहले फटाफट लाइक करो सभी। संख्या सत्रह, संख्या सत्रह का आ, कुल कितना अपवर्तक हो सकता है बताओ? सत्रह का लिखे हम ना लिखेंगे, बारह लिखो। कुल कितने अपवर्तक संभव हैं बताओ?
इमरान सलमानी और एक मगरमच्छ, ये कमेंट आ रहा है मगरमच्छ नाम से, मैं बोलूंगा नहीं लेकिन यार गंदा लगता है ना, लोग सोचते हैं पता नहीं क्या क्या बड़बड़ाता रहता है, उनको क्या पता कमेंट में क्या आ रहा है। चलो ठीक है, वेरी गुड। अरे भैया मैंने पूछा कितने पॉसिबल हैं, मैं ये नहीं कहा कौन कौन है, लेकिन जोड़ना तो पड़ेगा मुझको भी ना। देखो पहले तो एक होगा, दो होगा, तीन होगा, चार होगा, छः भी होगा, बारह भी होगा, तो टोटल छः हैं। आंसर वाला लिख ला, क्या मतलब है? कुल छः अपवर्तक संभव है ना। One two three four six and twelve, very good. अपवर्त्य का दूसरा नाम बताओ। जैसे किसी का नाम स्कूल का भैया राहुल है और घरे सब लोग कहते हैं पंकजवा सुना था रहा है। अब देखो हम ऐसा काहे को बोल रहे हैं, कुछ लोग कहेंगे ये क्या मतलब है, कहीं ऐसे बोल रहे हैं, ये ऐसे उपनाम बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर कितना, अठारह। अपवर्त का दूसरा नाम बताइए। अपवर्त का सेकेंड नेम बताइए, इसे और किस नाम से जाना जाता है बताइए। अपवर्त का दूसरा नाम। हाँ यार तू लोग जा रहा था तो। अपवर्तक अलग है, अपवर्तक अलग है भैया, ये सब पटीदार हैं। अपवर्तक और अपवर्त दोनों अपोजिट है। कुछ लोग इसका दूसरा नाम मल्टीपल बता रहे हैं। अरे इडियट, मल्टीपल वो तो इंग्लिश में हो गया, हिंदी में बताओ, हिंदी में बताओ। जैसे कोई कहे हिंदी में rajkumar, अंग्रेजी में प्रिंस, तो मतलब तो एक हुआ ना। मैं दूसरा नाम पूछ रहा हूँ, क्या बोलते हैं इसका दूसरा नाम? गुणज होता है। अच्छा लिखिए ही ना, एकदम जैसे चाक जैसे चल रहा है, ब्लैक बोर्ड एंड चाक। देखो पहले के ज़माने में चीज़ें अच्छी होती थी ना। हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे ना तो घर में उस समय रेडियो चलता था बैटरी वाली, और टार्च होती थी, उसमें एक सेल लगती थी ना, दस रुपए पहले आती थी, बाद में बीस इक्कीस तीस तीस रुपए मिलने लगी, अलग बात है।
उसको बैटरी फोड़ करके कज्जा निकालते थे कोयला उसमें से काला काला, और उसको लोटा में भिगो करके कपड़ा लगा करके पुतारते थे ले जाके बोर्ड, सूख जाता था तो गुरुजी पढ़ाते थे, सफ़ेद सफ़ेद चाक से लिखते थे, मिटाते थे, उड़ता था इसे, समझ रहे हो? आजकल चीज़ें टेक्नोलॉजी बढ़ गई, बदल गई, लेकिन फिर भी काला बोर्ड और सफ़ेद लिखने वाला फिर आ गया। बशर्ते उसमें गर्दा उड़ती थी मिटाने में, इसमें ऐसे मिट जाता है। तो ज़िंदगी कितनी आसान हो जा रही ना धीरे धीरे, लोग फिर भी दुखी हैं, तो ये दुख खत्म होने वाला नहीं है। उस बोर्ड पे भी मैं लिखा हूँ, ऐसे ना देखो मुझे, 180 साल का हूँ मैं। 18 नंबर देखो अब, सबसे छोटी अभाज्य संख्या बताओ, सबसे छोटी अभाज्य संख्या बताइए, बताइए जनाब। महत्तम समापवर्तक को क्या लिखते हैं, इसका दूसरा नाम बताओ, शॉर्टकट में बताओ क्या लिखते हैं। महत्तम समापवर्तक, समापवर्तक, रुको अब तुम लोग को मैं कंफ्यूजन में डालता हूं। चलो पहले तो ये बताओ इन दोनों में सही कौन है। अगर मैं इनको नाम देता हूं ए, इनको बी, बस यही जान लो, छोड़ो। इसमें ए और बी में कौन सही है? ए और बी में कौन सही है? एक अदा भैया हमें बतावा ना यार, उन्नीस में अगर ए सही है तो उन्नीस ए, बी सही है तो उन्नीस बी, ऐसे बतावा। इसमें अधिकतर लोग कंफ्यूजन में चले जाते हैं कहीं कहीं लिखने में। हम्म? ऊपर वाला नीचे वाला ना बोलो, सीधा सीधा ऑप्शन बोलो, नहीं लोग कुछ और समझ लेंगे। चलो ठीक है, पहले मैं सही बोल दिया ना इसलिए ये लोग पकड़ लिए, नहीं अबे देखो कंफ्यूजन में जाते हैं। 120 किलोग्राम अरहर की दाल को को नहीं का अगर 45% निकालते हैं तो कितना होगा?
बताइए। 120 केजी दाल का 45 परसेंट बताओ कितना होगा, बताओ भैया। 120 केजी अरहर की दाल है और मैंने कहा कि उसका 45 परसेंट जो पहले जवाब देगा उसको दे देंगे, क्योंकि आजकल दाल बड़ी महंगी जा रही, डेढ़ सौ रुपये किलो ना। आसान है। अरे ऐसे कर लो ना यार, ऐसे तो निकालते हैं ना, हल कर लो, एक जीरो से एक जीरो निपट गया, गुणा कर लो, बारह पंचे साठ हासिल छा, और बारह चौक अड़तालीस, दो पचास चार चौवन, और दस से कर लोगा भाग तो हो जाएगा चौवन किलो। कितना हो जाए हो? कुछ लोग एम परसेंटेज लगा रहे हैं, अरे इडियट, आंसरबा परसेंटेज में नहीं आएगा। परसेंटेज में अगर कहीं मान निकालना होता है तो उत्तर प्रतिशत में नहीं आता है। ये पैदा उल्टा हुए थे, कहा कहीं इनको जाए दो, बताए दो उल्टा सीधा, चलो छोड़ो हटाओ। एक बिंदु से होकर कुल कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं? एक बिंदु से होकर के कुल कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं? अब भैया अगला बता दो। और दो बिंदु से होकर के कुल कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं बताइए। बहुत अच्छे जनाब, वेरी गुड। चलिए, एक बिंदु से होकर के अनंत रेखाएं खींची जा सकती हैं। इसका एग्जाम्पल मैं बड़ा मजेदार बताया था, पता है तुम्हें? कहा कि जैसे किसी की शादी नहीं हुई है ना, तो उसके पास अनलिमिटेड ऑप्शन होते हैं, लाइफ में कुछ भी कर सकता है, कहीं भी जा सकता है, कहीं भी आ सकता है, किसी से बात कर सकता है और वगैरह वगैरह, बशर्ते हाँ उसका कोई ऐसा कुछ ना हो कहीं, है ना, तो कोई टेंशन नहीं, अनलिमिटेड। लेकिन अगर आप डबल हो गए, जिनकी शादी हो गई, तो भैया दो बिंदु से होकर सिर्फ एक ही रेखा खींची जा सकती है, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं? तो जिनकी हो गई वो बस वहां से वहां, वहां से वहां, बाकी अगर इधर को निकले उधर को निकले तो बेवफा कहलाए, मार पड़ेगी, फिर लड़ाई होगी। समझ गए कि नहीं? तो एक बिंदु से होकर के अनंत रेखाएं खींची जा सकती हैं और दो बिंदु से होकर के सिर्फ एक ही रेखा खींची जा सकती है, इसलिए एक रहना। चलो, कितने क्वेश्चन हो गए? अरे ये मैथ का क्वेश्चन था, मजाक की बात नहीं थी, सही है। परीक्षा में पूछा जाता है कि एक बिंदु से होकर कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं और दो बिंदु से होकर कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं। आगे चलें, एक क्वेश्चन और लिखें। तो कितने लोग एक ही रेखा में सीमित हैं अभी तक, कितने लोग अनलिमिटेड में हैं भाई बताओ। देखिए अगला एक क्वेश्चन लिखिए, झूठ नहीं बोलना, नहीं तो लड़ाई हो जाएगी, समझ लो फिर। अभी फटाफट गलत नहीं बोलना कोई। इसका मान बताइए, मान बताइए, बताइए। अधिकतर लोग अनंत में बोल रहे हैं और तुम्हारे अनंत के चक्कर में तुम्हारा अंत ना हो जाए घर पे जाने के बाद, मतलब कोई देख रहा हो अगल बगल वो वाला तो। चलो ठीक है, जवाब दीजिए फट से। और टाइम काफी ज्यादा हो चुका है, इससे ज्यादा मैं बोल नहीं सकता हूँ सुबह सुबह बिना कुछ खाए पिए। तो आज का लिए बस इतना ही, लेकिन 25 नंबर क्वेश्चन कर लो, इन्हें कहोगे हाँ 25 और ना है बा। क्वेश्चन नंबर 24 लिखिए, लिखिए लिखिए लिखिए। 5 मीटर दिख रहा ना तुम्हें?
दिखाता है ना हो, ये तो दो मिनट ना बोला तो कहीं आवाज ही ना आवती है, ये तो गायब हो गया। चलो बताओ। नहीं चाय मत पिलाओ। और एक चाय की बात पे याद आई, पता है, पहली बात तो आप समझ ये समझ लो, स्पेशली बॉयज एंड गर्ल्स भी थोड़ा थोड़ा, कि खाली पेट कभी चाय नहीं पीनी चाहिए। और अगर आप पहले से पी रहे हो तो फिर आपका भगवान ही भला करे, ठीक है। खाली पेट अगर आप पानी पीते हैं सुबह सुबह तो ज़्यादा अच्छा होता है, नहीं तो फिर वही फिर वही होगा जो हो रहा है लोगों का। तो खाली पेट उठ करके एक दो लीटर जितना पी सके पानी पीजिए। और कुछ तो ऐसे नालायक आत्मा होती हैं जिनको सुबह सुबह एक लीटर तो बात छोड़ो, वो थोड़ा नहीं पी पाती हैं।